यहाँ मुर्दों के साथ अन्याय होता है, अज्ञात शव में कीड़े पड़ जाते हैं। हम आपको तस्वीरें दिखला नहीं सकते क्योंकि ये तस्वीरें काफ़ी विभत्स हैं। मामला chhapra sader_hospital स्थित पोस्टमार्टम कक्ष का है, क्योंकि ये पोस्टमार्टम कक्ष और इसका मुर्दाघर दोनों ही पूर्णतः वातानुकूलित नहीं है। बतला दें कि इस पोस्टमार्टम कक्ष के मुर्दाघर में दो ही वातानुकूलित संयंत्र है जिसमें शवों को रखा जा सकता है, जबकि कई बार ऐसे हालात हो जाते हैं कि चार से पाँच अज्ञात शव पहुंच जाते हैं। ऐसी स्थिति में दो शवों को उस यंत्र में रखा जाता है, जबकि तीन शवों को खुले में छोड़ दिया जाता है। बता दें कि अज्ञात शवों को बहत्तर घंटे तक पहचान हेतु रखा जाना होता है और भीषण गर्मी के कारण बहत्तर घंटे में ये अज्ञात शव कमरे में बंद होने के कारण सड़ने गलने लगते हैं और उनमें कीड़े तक लग जाते हैं। ऐसी स्थिति में उन मुर्दों के साथ अन्याय तो हो ही रहा है, लेकिन इसके तरफ अस्पताल प्रशासन का थोड़ा सा भी ध्यान नहीं है। इस विषय पर जब अस्पताल उपाधीक्षक डॉक्टर आर एन तिवारी से बातचीत की गई तो उन्होंने बतलाया कि उनका मुर्दाघर वातानुकूलित है, लेकिन उन्हें अभी तक यह ज्ञात नहीं है कि वातानुकूलित नहीं है और उसमें सिर्फ दो वातानुकूलित यंत्र हैं जिसमें मुर्दों को रखा जाता है। हालांकि उन्होंने बतलाया कि ऐसी कोई परेशानी नहीं है, लेकिन आज भी उस मुर्दाघर में चार सौ पड़े हुए थे, जिसमें दो सौ वातानुकूलित संयंत्र में रखे गए थे और दो सौ कमरे में बंद कर ऐसे ही रखे गए थे, जिसका क्या अंजाम होगा ये आप भी समझ सकते हैं। रिपोर्ट hulchalnews24 Chhapra.